अलो बच्चों, यूआ रेल्कुम्म तो इवamat पेल में इसरीन यूद्टियूट् अगर अगर और्य मीचिय कुससितन टैखी कर देखा जाए, तो और्य मीचिक के Does Onis प्रफशन का लेबल देखा थे तो बहुत फ्लाट पॉस्टन था पाच्छे कोश्टन ऐसे थे जिसमें राइंक बन सकता है अगर वह पाच्छे कोश्टन आप लोगों ने सही किया होता तो रहेंक आपका और भी इंप्रूम्ब हो सकता है मेरे जाल से मुझे बता है कि 40 कोश्टन तक आपको बहुत आराम से कर लेना चाहिए चलिए देखते हैं कि कोश्टन कैसा है और कैसा कोश्टन का पैटर्न है और क्यों मैं 40 कोश्टन पूलना हूँ डिस्कुशन करते ही समझने आएगा आप लोगों को चलिए कोश्टन नंबर अगया लगा है कैना अम बात करें तो डिक आपको सब्सक्राइब करता है कि यहां पे अक्सर बख्यों कर सकते हैं कि सब्सक्तों पता है कि थी के आटाय स्कुत होता है लिए लिगन यहां पे कहा निखा हुआ है ऑस यानि असवाला एकसिटर जिसमें फॉस्पोरस अपने लोवर ऑक्सोडिशन स्टेट पर होता है जब कि न्यूक्रियो साइड में जो इस CS2 पे ओपर जो फॉस्पोरस लगा होता है वो प्लस 5 ऑक्सोडिशन स्टेट पर होता है जो उसका maximum होता है इस वज़े से फॉस्पोरस की जग हो तो बहुत ही आसान है एक दम आसान कोश्टन है आपको पता होगा कि डॉबल जो मुऊंसे अटेग्स कारड़ जो होता है नुद को था होता है एक्स जो लगा हुआ है ये आनाइक कारड़कन पर लगा हुआ है इसलिए हैसले सिंपल फलाट को शओं करके होगा थे बिल्कुन सही है जिन बच्चों में 3 किया होगा 3 का नमबर प्रस पोर मिलना है ठीक है आए कोशन नमबर फ़र्ट पर डिस्केशन करते हैं तो इसमें 1s-1s overlapping होता है और 1s-1s overlapping जो होता है तो इसलिए यहां पर जो लोगा यह तो क्या होगा तुमारा कड़ों है ठीक है और hydrogen और फेलिद रिदुस्ट प्रस जाने की एज़न रिदिन करते हैं कि इसमें कुछ एलेक्टोटेमस्टी के पोशन है जो कि हाइजन की रिद्टीबिटी जो वहती नीचे वहती है तो यह जही गड़वत होता है तो इसमें कुछ जावा दिमाल लगानी कोशन ही अब दीखें 54 कोश्चन बहुत ही फ्लाइट कोश्चन है यह बहुत आसान कोश्चन इसको 6 यह साथ पर chemical bonding में भी यूश कर सकते हैं आप chemical bonding के लावा जी यूशी में भी यूश कर सकते हैं which of the following option which of the following molecule ion act as a Lewis acid acid क्या होता है Lewis acid? this is co-opted क्या हो इंक क्या होता है चुकि NH3 में आइटम के पास यह होता है lone pair तो यह base होगा H2O base होगा OH minus negative charge रखथा इसके base होगा B3 boron के outermost में 3, 3 flooring से लेगा तुछ है electron diffusion that means answer free, बिल्कुल सभी answer ठीक है 55 questions देखे मैंने बोला था class में कि आपको और metallurgy से question आने का chances ज्यादा है और साथी P block में आगर आप देखेंगे तो P block में Allotrop के questions आने के chances बढ़ जाते हैं और Allotrops में भी carbon का और phosphorus का Allotrops तो बहुत फेमस थी कि देखे होई question कोक, diamond, florens और क्या होगा त्रेफाई इसमें पूछाई कि कौन सा होगा अगर आप दो भी मिला सकते हो तो आपका answer बिल्कूल सही होगा उसे कोक की बाप करें तो कोक एक अच्छा reducing agent होता है और florens की बाप करेंगे तो यह होता है C 16 जो सबसे ज्यादा पायाने वाला most symmetrical structure होता है इसमें cage-like structure होता है 6-membering और 5-membering होता है तो देखें B का A का क्या होगा आपका A का होगा अपन राइच जैसर प्राइच जैसर एंड्ड ग्रिफाइट D का alpha रफन देखें C क्या होगा आपका 4 फोर्थ होगा तो देखी कौन से option रहे है अजर आप दो भी मिला सकते हो तो आपको बहुत आराम से number जाता है अगर आप माल दीजिक ग्रेफाइड में ग्रवड कर दीए तो पता ही क्या होता है लुब्रिकेंट होता है दो हेक्सागोल लेयर होता है वांटर वाल इंट्रेक्सम होता है तो आसान कोश्चन था तेकिंगे और यह बहुत आसान कोश्चन कार्बोनिल कंपाउंड इस बार सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत आसान कोश्चन है ठीक है आई चली थोड़ा कोश्चन सर्गों भी पूशते हैं तो आप बता ही इस नमर 57 क्या होगा यह बहुत आपका है तो यहां से यह कार्बन अक्रबन निकाल देगा कर्बन देगा तो हमको जो अलकेन मिलेगा वो अलकेन होगा CH4 और इसका अब यह कहा है इसका तो मोल्स लेना है तो मोल्स पर इसका आउसर आए का 30 बोश्चन का तो अब यह जो रिएक्शन है यहां पर इनिशिली डिहाइड्रेट होगा और जब डिहाइड्रेट करेगा तो तो आपका हो जाएगा पर संदेगा और सबसे स्टेबल कारगोटायां यहां पर बनेगा त्री डिडीरी का काफ़ों के तउ आपका हो जाएगा फर्स्त तो यहां से हाइड्राइड्स कराता मगा तुकि है इनिएजर कर नेगे पास बियारेट is equal to minus of NFE, the value of Gibbs free energy depends on N, और reason दिया हुआ है, E cell is a intensive property and RG is a extensive property, यह एक्दम सही बात है, कि जो आपका E of cell होता है, यानि एक्टोर potential होता है, वो intensive है, और Gibbs free energy change, यह आपका extensive होता है, तो उस तरीके से answer हो जाएगा, बोथ assherson and reason R2 and reason is correct explanation of A, बिल्कुल सही बात है क्योंकि यहाँ पर delta G, minus 10 है, और N क्या होता है, electron का कि इतना transient हो रहा है, simple question था, flat question था, अब आपने next question पर देखे, यह question है, which of the following, will not a primary immune of the product है, primary immune किस्य नहीं बनेगा, जहाँ भी isosynide रिकोगे, तो आई-so synide का reaction जो लिखियम 1-100 से कर रहो, तो तुह अ बनता है secondary, बागी यहाँ पर क्या है हो तुमारा Hoffman bromide reaction, amine बन जाता है, synide lithium 100, amine बन जाता है, amide, amine बन जायका लिकिन किस्केस में क्या बनेगा, secondary, इसलिए, third one is a right answer, अव कोशनलब नियुक्त ए करकल केंचंगें,akahु झाल संप지ं है विस थोक्त एक्स्टा सब्सक्राइस, दोशीं-क प्रियोटे प्रakapर शनसे॥ तो इस तरीके से एसरसन और रीजन दोनों ही सही है, पट रीजन इस पार्ट को एक्स्पेन नहीं कर रहा है, कि कैसे एक रीएक्शन की एक्टिवेशन नर्जी जीरो हो सकती है, जो आशर होगा, रीजन तरीके से एक्सक्राहा बिंदल में गोट रीजन है। गोडिक्स और बहुत आसान टोश्चन जब की कोडिशन कंपवंट के अगर बात करें तो कॉडशियों क्वाइब ना चाहर मैं इस बार दो गोश्च्ट था दो या ती थी तो लेकिन आसान कोश्चन ए अब देखिए पूछ रहे बूच आप दो गौरें ग्जामपल ऑफ है होते हैं तो होते हैं आपका है सिंपल सी बात है अब यहां पर अगर आप देखें तो इस तो इस वी अलकील में के अंदर डालते हैं तो अलकील में लिकूड अमोनिया में क्या होता है वहींद सब्सक्राइब नियसे फिरेयर इस एकसेप्टिक अब लिकुड अमोनिया के अदर जब एकटिया मेटल यह तो पूरा सोलूर किस तो अवर कम गूता है गुल कुर नहीं पिटू इन्गूद्डी ने अपनुशनिया के जब लू इसका ही ऎगा मैगल तो दो सब्सक्र के वज़े से होता है ना कि हम ID के वज़े से होता है ठीक है ना तो पहला ये तो SM सही है और रीजन क्या होगा है डलग विल यानि इसका एंसर क्या हो जाएगा बने चुकर्ण चुकर्ण ऑचल और नन पृठक है ये बवहत आसान पॉस्चन है 65 इंट्रेक्शन पोर्स है ठीक है यहां पढ़े होँगे चैमिकल मग पढ़ाया जाता है और व में पढ़ाया जाता है आसान सहे डायकोल सही है दायकोल इंडियूस दायकोल फोर्स बश्यकुल सही है आईलल अब आये यहां पे question क्या आगया है यह लेखिये number of sigma pi and loan pair of the pile क्या होता है तो किन्या प्रेखन है now yeah tip here कि यह आसाल कोश्चन सब बताएंगे आपको इस पेट करें तो देखेंगे एक कंपाउंड है जो सब दो एलिमेंट्स है और दी जो है वो क्यूबिक लोग पैक्ट इस्ट्रिक्चर में है और एट्रहेड्रल वाइट्स तो देखें टोटल आज ट्रहेड्रल वाइट्स है एक तो यहां पर एक्स की वैडियो हो गई टू और वाइटी वैलियो हो गई थी प्लस प्री आंसर हो जाएगा आपका फाइड और पौस्टनन्बर शिक्स कि यह जो क्या मिकल बांडिंग का बहुत ही आसान कोश्चन है या पता है एमोटी इसका जो कॉंसर्प्ट होता है है यहाद खीलिए कुछ यह पोईकर City जाता है ते विए एक सिरीज उस करते हैं मर्याद कुछ टोरीग्र इस सीख करें बस एक सीखिए दिमाग में रहेगा beENT फ्लाइड को स्हें यह बस करते हैं धसिक दमान रहें हैं आагं ग्शेशी कईOS अगर अपर प्लस की बात करते हैं तो अपर फ्लस टू में चार जाता है और जब पानी के अंदर जाएगा तो इस तर वाटर की लेयर गया बने ही जाता है और हाइए आमांट उतनी इसको कहते हैं है इसका बेसिक एंसर क्या होगा तो इसका answer क्या होगा? 3rd one is a right answer यह आगा Canada's का question Question No. 70 जो कि बहुत आसान question है यहाँ पर सी rate law expression लिखना था value put कर देनी की और यहाँ सारा यह करा है, for a certain reaction rate is given as K A to the power 2 and B to the power 1 करा ब को हमने constant कर दिया और A की concentration को कर दिया तो अगर आप भी यहाँ पर 3 times कर देंगे तो जो rate आएगा वो 9 times हो जाएगा यहाँ आंसर हो जाएगा increases by a factor of 9 Question No. 71 जो की बहुत आसान question है NCRT based question है एकड़ फ्लाट question है, कोई concept नहीं है data based question है, ठीक है यहाँ पर daily requirement of magnesium calcium in the human body estimated in the 0.2 to 0.3 ठीक है इसमें कुछ करना है अब आजाओ next question पर आते है next question कहा है, next question which of the following molecule is the polymerization product neoprene यार समितल सा question है, polymer का neoprene पहुत ही famous है neoprene के लिए का चाहिए आप पर chloroprene second one is the right answer तो आसान question है तो आप देखिए, डीमों जेल्डाव तो दोहत बात कुछा हुआ है, देखिए किस बार क्या पूछ दिया तुमारा साइगी listen, extraction ठीक है, इसमें उसी का extraction करते है इसमें क्या वक्तर तुमारा nitrogen carbon containing compound or sulfur और यार बख्ये का इसमें क्या पूछ रहा है presence बीच आप ब्लड रेड कलर क्र Wash क्या ब्लड रेड कलर के बात करता है तो यार सтम्टै से चण्द मुष्ट अप्लासट घ्र अप्लासट ज़िया data घ्रत ज़िए तो विसे पीजि guarगा व सकी तो दिसु bir करोंते हिसे ठीक यह देखें, फिस्टल गैमिस्टी का कोश्टन है, कोश्टन नंबर 74, देखें कहा रहा है, अच्छी, मास ऑफ ऑक्सीजिन, कारवन डाउसाइट निकालना है, बाई हीटिंग 20 ग्राम, 20% प्योर लाइमस्टोर, तो सबसे पहले हम यही निकालने, कि यहां पे लाइमस्टोर ह बनता है, 44 ग्राम कार्बट आउसाइड, तो 8 से हो जाएगा, 44 by 100, और 4 से कर देगे, तो आप यहां कर देगे, बल्टिप्लाइग, और जब बल्टिप्लाइगे, तो आपको मिलेगा, 176 divided by 100, और 2 0 आप अटाएगे, तो यहां decimal लग जाएगा, और आपका आंसर हो जाएग 1.76, जब कि आप कोश्चन देख रहे हो, तो कोश्चन का लेगल बहुत जादा नहीं है, आप अगर बेसिक ली पड़े होगे, तो आप बहुत आराब जब कोश्चन है, बहुत आसान है, एक ही क्लाइन में लगा सकते है, अगर 4-5 कोश्चन को छोड़ दिया जाए, तो बा 3-2 एकी बात करेंगे तो nitrogen का Oudible में कितना दो जदभा, तो नहीं हो जाए ऑकर, जब कर दिया एक तो 2-3 में का 1-2 कोश्चन दो आप कोश्चन का 1-2 कोश्चन का 1-2 पाann है, गर जब है पस्गे, ऑकर वखोश्चन में का लिग एकन होगे, तो और बहुत ये, तो जो एक statement based question है, atoms of all elements are composed of two fundamental particles, बिल्कुल गलत है, three fundamental particles होते है, mass of electron is 9.1 into 10 to the power minus 31 kg, एक गलम सही, isotopes की chemical property save होती, एक गलम सही statement है, और proton and nucleon, proton and electrons are collectively called that nucleon, ये गलत है, proton and neutron को मिला करके nucleon गला है, और लास्ट है Dalton's atomic theory, regarded the atom as ultimate particle, ये एक गम सही चीज़ है, means हमारे सही statement होगा है, B, C and E, यानि हमारा जो answer होगा, को होगा, B, C and E. अब देखें, ये question बहुत आसान है, the element accepted to form the largest iron at least the nearest noble gas configuration, कि isoelectronic की बात नहीं किया है, तो थी कोई बात नहीं होगा, कि कि largest iron कॉन होगा, जो isoelectronic, जिसका मत्तब, configuration of noble gas की पास का हुँचा है, ये सब को पता है, कि oxygen order of our, valence of minus 2 होता है, chlorine minus 2 होता है, sodium plus 1, and nitrogen minus 2, 7-3-3, 8-2-10, 9-10, 11-8-10, अब देखिए ये वाला question, इस question पे बातें बहुत भूसकती है, वाईसा, stability factor which of the following, correct relationship, correct order कुछाएं stability का, inert pair effect आपको पता होगा, बहुत रांसाम होगा, तो इनर्ट pair effect में heavy element keres, electron chemical reaction, participant नहीं कर पारते हैं, अब देखिए, यहाँ पे दिया होगा है, TLCL3, TLCL, और लोला है TLCL3 क्या होगा है, more stable than TLCL. जब कि खेरियन यहाँ पे कितना होगा, अब में प्लस 1 होगा, और यहाँ पे किस फॉम में होगा, में प्लस 3 फॉम में, प्लस 1 की stimulus करती हैं, plus 3 की बिस्की करती है, तो प्लस विदर स्टेबल होगा प्लस थी से यानि इसके एंसर क्या होगा फोल लेकिन एक चिमें रूप जाएगा अब एंटी एक एंसर देता है वो मुझे पता नहीं लेकिन एक और कॉन सब्सक्राइब हूं देखें इनिडियम का ट्राइड है और यहां पर क्या है यह प्ल अगर टी एल प्लस आई त्री माइनस तो अगर ध्यान से देखाता है तो यहीं प्लस वन ने यहीं प्लस तो मेरे करण से इसके एंसर क्या होना चाहिए तो आज इसमें फ्लड़ा कांट्रोशी वो सकती है तो इस को स्टेश्टन को आप एंटी पर ही ठोड़ दिया ठीक है आप यार कोश्चन नमबर गैसल स्टेट में एक ग्राफ वाला कोश्चन है इजी कोश्चन है यहां पर बॉल्स लॉक की ग्राफ बोल ला है तो पहला ग्राफ है पी और पी में यह ग्राफ सही बना हुआ है और कहना है टेंप्रेचर का रिलेशन बताना है तो देखे हमको अगर कोश्चन बताना है हम सेट वगावई को कॉंस्टेंट कर देए हमने यहां पर वाल्यू कर दिया कॉंस्टेंट अब हम सीदे प्रेशर और टेम्रेशर का रिलेशन लगा नेगे तो देखे टेंप्रेचर डैरेट टेंटली प्रोश्चनल होगा प्रेशन लिमीस जिसक फिर यहां पे हमने एक value constant कर दी और ये 1 upon b constant कर दी जो constant कर देंगे फिर से P और T में direct relation आ जाएगा यानि जिसका P ज्यादा उसका वो T ज्यादा होगा तो सबसे बड़ा P आपका होगा T3 के लिए फिर होगा T2 और फिर हो जाएगा T1 यानि आपका correct answer हो जाएगा T3 फिर आपका T2 और फिर आपका हो जाएगा T1 इस तरही के से correct answer होगा जोकी a straight line equation है और इसे पास होगा बिल्गूल सही है आसान question है बहुत आसान question है नेक्स question पर आता है यह देखिए organic chemistry question है identify the product of the fallen eggs दाइजॉनियम है Cu2Br2 HBr के देखिन में Dysonium में N2 gas बाहर निकल जाएगा यहां क्या यह कोई दिक्कत वाली बाद नहीं नहीं जाएगा उसके बाद बोला है magnesium dry ether के presence में पुरंट क्या बनानेगा और ग्रिगनाइड जब बनेगा तो यहां पे क्या लग जाएगा आपका NGDR, simple बात है यहां क्या लग जाएगा आपका NGDR, ग्रिगनाइड देखिए यहां क्या क्या यहां पूंतर के लग जाएगा यहां तो यहां से बाद क्याएगा, यहां से निकालो, चाहे से यहां सच निकालो, बिता है तो डबल ओंड क्या बन गया यहां अचा जो वाट निगला वो साइनाइट गया कर दें तो हाइड बनता है आपका अच्छा अच्छा निगला तो देखें कॉंटम नंबर का बहुत आसान कोश्चन है मागनेटिक क्वांटम नंबर M is equal to कितना होता है तुम्हारा तुम्हारा होता है ना बच्छो ल क्या होता है एजिमुतिल क्वांटम नंबर जो क्या बताता है सबसल के से औरिंटी सबको अब इन दो नुम्हार पूछा यार तो बताओ M-1 by 2 is equal to कितना हो जाएगा तो कौंसा हैंसर मैच करता है सबस्ट परस्ट एजी है आए इसन पर देखते हैं फिर यह इन और्गेनिक के कुश्चन है आसान कुश्चन है यह कहरा है हिलियम इस तो डाइवु टॉक्सीजन इन डाइविंग आपनेटर सी एक तम करेक्ट बिल्कुल पहले नाइडोटन भी उस करते थे इसका भी उसका बिल्कुल सही है और फिर रीजन में दे रहा है हिलियम हम इस इससा आपनेटर बिल्कुल इन जाएगा तो इस तरीके से इस कोश्चन का आपसर हो जाएगा आइस वह नहीं करते हैं एक सेंटी मोलर सेल्उशन है जिसकी कंड़क्टिविटिटी है 0.0210 और कहरा है इसका हम को cell constant निकाला है तो यह relation होता है conductivity equals to 1 upon resistance into cell constant अब यहाँ पे value रख देंगे यह हो जाएगा 0.0210 और resistance आपका होगया 1 upon 16 तो यह आपका होगया cell constant यहाँ से हम L upon A की value निकालेंगे तो यहाँ जाएगा 1.26 cm एasmu that is 1.26 cmi यह और formula food करना का बाई है कुछ वहाँ रहत मनली को 되면 सेAmИल कि देंगे सिर्थी एसके रिकुषर्य मल्ल करने dezorm से देखने ब्लग Az 알 मलन defence पारिकैनेगे बादी पूरेट ले इन ती बुक्ते यहां पर बैरो लग दिया हुआ है यानि आँसर आपको जाएगा बैरो लग अब देखे कोश्चन नमबर 86 विल्गी दो मोस्ट डेहाइटरेशन अनुगर अगर असरी कंडिशन की बात करना इसके इसके लिए कंड्रोशी हो सकती है ठी करने पर यहां से बाट का करनें पर यहां से वांटका लॉसुऑ कार्बोगतायन बनेगा और आगर हम है तो इसका बतब अगर की स्टिबिल्टी में देखा जाए तो यह वाले कार्बोगड़ाइन अगर बनेगा तो यहां पर यहां पर यह काफी दूर है तो भाई यह इस पर दिया गया मेरे हिसाब से क्योंकि इसका एंसल फोर्थ और सेक्ड दोरों में से अगर के कोडिक देखेंगे और अगर अच्छा कोश्चन है यहां पर चांस बन सकता है ठीक है आई यह बहुत आसान है तॉलेंस रेजिंग फिर से बोला हो एल्डियाइड क करते हैं और कि टोन को फ़र्थ नहीं इस में आपने तांस बैए और कोई फ़र्थ में करते हैं अधासान है और करेंगे इस्वेम्द कर देखेंगें ऑन कॉच ऑफ दो ऑलनीक निटत्र नियुक्त स्कूं सर्श निसां पिशनल से इंनकरें यार इसका रता यार इसका जाली जा सिंपना में बड़ने से इस एं स्फटेट आप स्केंड लुगा यहां इसका सही एंसर क्या होगा ? C & D होगा अब आ गया question number क्या है तुम्हारा ? 89 89 thermodynamics का concept है अब फ्लाट एक्टम formula delta x is equal to delta x अब P निरभी क्या करें कि delta n into r यहां इस question में भी जावा टाइम पर बात करना नहीं अब यहां पे question करें यहां पे question क्या पूछ रहा है ? question है which complex compound is most stable ? तो देखिए यहां पे जो options given है तो जो complex stability compare की जाती है उसमें एक होता है आपका chillate effect और chillating effect वही ligands हो करते हैं जिनकी denticity एक से ज्यादा हो तो देखिए अगर हम इस तरीकी का देखेंगे तो यहां पर एक ही complex है जहां पर diet and date ligand यहां दिया हुआ है तो answer आपका हो जाएगा third अगर donor side carbon होते हैं तब यहां पर यहां पर यहां पर हार जाता है जाता होगा third जाता है कि जाता ही सो निक के छिए साथ कर देते हैं पहला बताइए सब कर देते हैं परक्सानिक इस भी ज़ीज रहा है और सिलफूरस में तो यार एस डवल ओर और दो ओह जो यानि कॉंसों उप्टन मैंश करता है यानि इसका दी कासर फर्स होगा राइट तो देखे दी का सेक्ट लिकर तो य यानि कॉन्स ऑक्षिन होगा है सब्सक्राइब करें तो इस रीक्षिन में चेंज आएगा 6 और यहां पे चेंज आएगा 2 तो आप 3 इसके बाद आएगा 3 और इसके बाद आएगा 4 और यहां पे आजाएगा बदो आपका हो जाएगा 1 3 & 8 रहां बस सिंपल है अलग-अलग रेक्षिन को स्यार टो सेवन पेंट तो माइनस यह प्लस ती मिज़ाएगा सब्सक्राइब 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 जब कि यह तो लईया सब को पता है कि यह नॉन एरब है निक है और यह भी देखें एक दो तीन चार पांट शे साथ 14 यानि फोरन पस तो इस प्लस पर क्या होता तुम्हारा आई-वाई यह क्या देगा इस प्लस और क्या देगा आपका आई मैंड यह यह वावला पॉन्ट उटेंका जब यह वावला पॉन्टेंका तो इंच्टू आईगा यह थेил जाका नियुक्त इए कुछ सब्सक्राइब है ठीक है आज हम 96 कोच्टों देखते हैं ठीक है दे रहा है एक्लिविधियम कॉंसेंट्रेशन ओस्पीसी आ 2 3 10 & 6 और के रहा है 300 degree centigrade temperature है और फिर आगे लिए रहा है और देटा गनोट की वैलो निकाले देखे यह होता है डेल्टा गनोट इक्वल्स तो माइनस 2.303 आर टी लॉग के बेस 10 हम यहां पर वैल्यू रख देगे यह हो जाएगा माइनस 2.303 आर की वैल्यू तू कैलोरी लिया हुआ है और यह हो जाएगा 300 और यह की आपका है पूर्ट का इसके रिवीरियूम कॉंस्तें और यह जाएगा और यहीं कॉंस्तें की वैल्यू वैंश्टेंट की वैल्यू हो जाएगा तो आप जब इसको पूरा solve करेंगे, आंसर आएगा minus 1318, 1381.8, यानि third one, right sir, कैनली, यह भी आसान question था, यह बता जीज़े sir, 97, देखे तो पहले बता जीज़े sir, कि NCIT का इंक फ्लाट है, इसमें कुछ भी नहीं कर सकते है, इसको NCIT नहीं पड़ा, उसको सायल यह कोशन है, statement 1 is incorrect, but statement 2 नहीं करेक्ट होता है, NCIT पे आप जरू नहीं देख लीज़ेगा, फ्लाट गोशन है, ठीक है, तो मिक्स स्टोन इस एग्जाम्पल आओ, यह भी बहुत आसान को समें, surface chemistry का, solid solid solid, right, solid solid, third one is a right, अब आजाओ, next question पे आते है, identify the final product, D, obtain the following sequence of the reaction, L-dehyde, lithium lithium hydride से alcohol बना लेगा, alcohol का dehydration से क्या बन जाएगा, आपका L-3 बन जाएगा, यानि यहां पे क्या बन जाएगा, आपका CH2 double bond, CH2 यानि B तो पना चल गया है, अब HBR selection करा होगा, तो L-3, CH2 और यह क्या होगा, BR, अब इसके सामने यह पढ़ा हुआ है क्या तुमारा, Bromobin जी, यह मैं सबको पता है, N-A dry ether connection में एक होता है, Oats reaction, एक Oats produce reaction और एक final fitting, तो यह कौं सा reaction है बिटा, गोर्स fitting, क्या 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 बन जाएगा, CS2, CS3, first one is a right answer, एक है, यह देखिए, the reaction, the reaction does not take place in the, यह तो फर्निस का नाम सुनाएगा, ब्लास फर्निस यह बहुत important है, NCRT में इसका डा during the inspection of iron, यार 900-1500 में आकर आप graph देखोगे, एक container के अंदर जो देखा होगा, NCRT में तम बना हुआ है, 900-1500 के वीच में यह वाला आता ही है, मिरी बास्तन में आ गया है कि नहीं, 900-1500 डिग्री में यह सब आ जाता है, यह नहीं आता है, एक्टम ध्यान से देखना, तो उसक बाइस लिए, सबोगे हैं